मुझे एक ऐसे शायर को आवाज़ देना जिसके लिए मैं कि इतनी बड़ी दुनिया है, इतनी बड़ी दुनिया में अपनी पहचान बनाना कोई आसान काम नहीं, बल्कि एक बड़ा कारनामा हुआ करता है। फरहाद को पहाड़ काट के नहर निकालना पड़ी, तब जाके इश्क के मैदान में उनका नाम चमका। कैस ने सहराओं की खाक छान कर इश्क लैला में अपनी जान का नजराना पेश किया, तब लोगों ने उन्हें पहचाना। इसी तरह से दुनिया अदब में भी उन्हीं के नाम के चिराग जले जिन्होंने तूफ़ानों से लड़ने का हौसला रखा और जिन्होंने हवाओं के रुख को मोड़ना सीखा और दिन की मशक्क़त के बाद रातों की नींदों को हराम किया, तब जाके उन, उन, अपनी शनाख्त कायम करने में कामयाब हुए। हमारे डाइस पर भी एक ऐसा ही शायर मौजूद है जिसे तूफ़ान से लड़ने का हौसला भी रखता है और हवाओं के रुख का मोड़ने का हुनर भी उसे आता है। मैं बड़े अदब और एहतराम से गुजारिश कर रहा हूँ, आरवी की सरजमी का वो नौजवान शायर जिसे दुनिया अदब Farooq Ziya के नाम से जानती है और पहचानती है। मैं चार मिसरे पढ़ के उन्हें आमादा सुखन दे रहा हूँ कि ऐसा नहीं कि अपना बुरा वक्त कट गया, ऐसा नहीं कि अपना बुरा वक्त कट गया, खुददारी जाग उठी तो दामन सिमट गया। ऐसा नहीं कि अपना बुरा वक्त कट गया, खुददारी जाग उठी तो दामन सिमट गया। एक तुम के तुमने बांट दिया खानदान को, एक मैं के खानदान के लोगों में बट गया। जोरदार तालियों से इस्तकबाल करें Farooq Ziya साहब का।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सदर Mushaira, मेरे मोहसिन, मेरे करम फरमा, आली जनाब इज़्ज़त माप, शालीमार ग्रुप और शालीमार रेस्टोरेंट के ओनर मोहतरम नौशाद शेख साहब से इजाज़त चाहता हूँ और पासबान उर्दू अदब अमरावती के सदर आली जनाब फ़िरोज़ खान साहब और हज़रत मख्तुल्ला शाह वली सरकार दरगाह कमेटी अनीस मिर्ज़ा साहब, अफसर कुरैशी साहब और अब्दुल्ला शाह साहब की दुआएं चाहता हूँ। बतौर ख़ास दोस्तों, यहाँ मेरे बिरादर मोहतरम आरिफ तबरेज़ साहब और असलम खान साहब तशरीफ़ रखते हैं। मैं पढ़ता हूँ। अर्ज़ किया है कि गमों का बोझ है अपना तो अपने सर पे रखते हैं, गमों का बोझ है अपना तो अपने सर पे रखते हैं, भरोसा हम तो उस हाकिम बरतर पे रखते हैं। गमों का बोझ है अपना तो अपने सर पे रखते हैं, भरोसा हम तो उस हाकिम बरतर पे रखते हैं।
क्या कहने, क्या कहने,
और हमारे ज़र्फ की कीमत लगाने वाले तू सुन ले, तेरी दौलत को हम तो पाँव की ठोकर पे रखते हैं।
आहा वाह, क्या कहने, वाह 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 वाह।
हमारे ज़र्फ की कीमत
क्या कहना क्या कहना,
हमारे ज़र्फ की कीमत लगाने वाले तू सुन ले, तेरी दौलत। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
क्या कहना क्या कहना,
फ़ख्रे बरार उस्ताद मोहतरम मुस्तकीम अरशद साहब तशरीफ़ रखते हैं। अल्ताफ़ ज़िया साहब के गमों का बोझ है अपना तो अपने सर पे रखते हैं, भरोसा हम तो उस भरोसा हम तो उस हाकी में बरतर पे रखते हैं।
वाह। क्या कहने, वाह वाह वाह।
हमारे ज़र्फ़ की कीमत लगाने वाले तो सुन ले, तेरी दौलत को हम तो पाँव की ठोकर पे रखते हैं। दरगाह कमेटी यहाँ तशरीफ़ रखती है। मैं चार मिसरे तमाम आशिकाने हज़रत मख्तुल्लाह शाह वली सरकार के चाहने वालों की जानिब से ये पढ़ता हूँ कि सुलगती धूप जो बदले बहार की सूरत, सुलगती धूप जो बदले बहार की सूरत, नज़र तो आए कहीं से करार की सूरत।
क्या कहने, वाह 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 वाह।
सुलगती धूप जो बदले बहार की सूरत, नज़र तो आए कहीं से करार की सूरत।
क्या कहने, क्या, आहा,
और तलाश कर लिया मैंने जहान भर को जिया, किसी से मिलती नहीं मेरे यार की सूरत।
वाह वाह, क्या कहने, वाह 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 वाह, अरे वाह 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 वाह, क्या कहने क्या कहने, वाह वाह वाह, बहुत खूब बहुत खूब, वाह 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 भाई जिंदाबाद Farooq Ziya साहब, क्या कहने क्या कहना, वाह
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया,
वाह, क्या कहना, जोरदार तालियों से इस्तकबाल करें, वाह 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 वाह,
बहुत शुक्रिया। सुलगती धूप जो बदले बहार की सूरत, नज़र तो आए कहीं से।
क्या कहने, आहा, क्या कहने क्या कहने, वाह वाह वाह
कारी मास्टर साहब, नुमान साहब कि सुलगती धूप जो बदले बहार की सूरत, नज़र तो आए कहीं से।
मख्तुल्ला शाह के नजर करो इसको, मख्तुल्ला शाह।
हिंदुस्तान के मोतबर कव्वाल आली जनाब सलीम शहजादा साहब ने फरमाया कि हज़रत मख्तुल्लाह शाह, तो उन्हीं के तसव्वुर में लिखा है भाई, उन्हीं के तसव्वुर में लिखा हूँ मैंने कि सुलगती धूप जो बदले बहार की सूरत, नज़र तो आए कहीं से करार की सूरत, तलाश कर लिया मैंने जहान भर को जिया, किसी से मिलती नहीं मेरे यार की सूरत।
वाह, क्या कहने क्या कहने,
तलाश कर लिया मैंने जहान भर को जिया, किसी से मिलती नहीं मेरे यार की सूरत।
वही दोस्तों, मैं आप मैं यहाँ इसलिए आया हूँ, मैं आपको एक खुशखबरी देना चाहता हूँ।
क्या कहने,
हमारे आज ही के दिन ग्यारह तारीख को Farooq Ziya साहब की शादी हुई थी, उनकी सालगिरह भी है। आप सभी तालियों से मुबारकबाद पेश करें, हक बनता है।
वाह वाह, क्या कहने,
बहुत शुक्रिया मोहब्बत, बहुत शुक्रिया मोहब्बत जिंदाबाद।
वाह
वसीम झिंझानवी साहब एक मतलब एक शेर ये सुने, आरिफ मास्टर साहब सुनिएगा, असलम खान साहब जहाँ कहीं भी हो, कि लहू के घूंट पीना आ गया क्या,
लहू के घूंट पीना आ गया क्या? वाह।
लहू के घूंट पीना आ गया क्या, उसे मरमर के जीना आ गया क्या।
वाह, क्या कहना।
लहू के घूंट पीना आ गया क्या, उसे मरमर के जीना आ गया क्या।
उसे मरमर के जीना आ गया। वाह
मियाँ क्यों फासलों से मिल रहे हो, तुम्हारे दिल में कीना आ गया क्या।
वाह, क्या कहना है। वाह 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 वाह, क्या कहना, क्या कहना। वाह,
बहुत शुक्रिया मेरी जान, बहुत शुक्रिया,
क्या कहना,
बहुत शुक्रिया,
क्या कहना। वाह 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 वाह,
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया,
मोहतरम हज़रात, खुदा के वास्ते यह अदब की महफिल है। आप अदब नवाज हज़रात हैं। जहाँ से सीटियों की आवाज़ आ रही है, बराए करम सीटी ना बजाएं। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ सीटी ना बजाएं। आप दिल से दाद ज़रूर दे सकते हैं, लेकिन सीटी नहीं बजाना चाहिए।
क्या कहना। वाह वाह
बहुत शुक्रिया। आपने जो मुझे मोहब्बतों से नवाजा, ये मेरी वलगांव शहर में तीसरी हाज़िरी है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं पेश कर रहा था कि लहू के घूंट पीना आ गया क्या, उसे मरमर के जीना आ गया क्या।
वाह,
मियाँ क्यों फासलों से मिल रहे हो, तुम्हारे दिल में कीना आ गया क्या।
वाह,
मियाँ क्यों फासलों से मिल रहे हो, मियाँ क्यों फासलों से मिल रहे हो, तुम्हारे दिल में कीना आ गया क्या। नाजिम बिल्डर साहब, इकबाल पहलवान साहब मेरे आरवी से तशरीफ़ लाए। मैं ये शेर सदर Mushaira नौशाद साहब की नज़र करता हूँ कि लहू के घूंट पीना आ गया क्या, उसे मरमर के जीना आ गया क्या।
क्या कहना। वाह वाह वाह
मियाँ क्यों फासलों से मिल रहे हो, तुम्हारे दिल में कीना आ गया क्या।
वाह
मुनव्वर हो गई बज़्मे तमन्ना, मुनव्वर हो गई बज़्मे तमन्ना, जिया लेकर नगीना आ गया क्या।
वाह वाह, क्या कहना है,
मुनव्वर हो गई बज़्मे तमन्ना, मुनव्वर हो गई बज़्मे तमन्ना,
क्या कहना है, क्या कहना है,
मुनव्वर हो गई बज़्मे तमन्ना, जिया लेकर नगीना आ गया क्या, जिया लेकर नगीना आ गया क्या। और एक मतलब एक शेर मेरे दोस्तों के लिए पढ़ता हूँ, मोनिस नवाज साहब, न्यास कशिश साहब और बिरादर मोहतरम इज्जत माब डॉक्टर जाहिद नैयर साहब। मैं पेश करता हूँ कि रंग होठों का तेरे खिलता कंवल है कि नहीं।
क्या कहना है।
मास्टर साहब देखिएगा, रंग होठों का तेरे खिलता कंवल है कि नहीं, मैं हूँ शायर तू मेरी प्यारी Gazal है कि नहीं।
वाह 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 वाह, क्या कहने, वाह वाह वाह,
रंग होठों का तेरे खिलता कंवल है कि नहीं, मैं हूँ शायर तू मेरी प्यारी Gazal है कि नहीं।
आहा,
सारी दुनिया तो मुझे शाह जहां कहती है, सच बता तू मेरी मुमताज महल है कि नहीं।
वाह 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 वाह, क्या कहने, क्या कहने, क्या कहने, क्या कहने, वाह वाह,
सारी दुनिया तो मुझे शाह जहां कहती है, सच बता तू मेरी मुमताज महल है कि नहीं। और एक मतलब एक शेर कि जब महजबी से आँख मिलाता है आईना। अफसर कुरैशी साहब शेर सुने, मास्टर आरिफ तबरेज़ साहब, असलम खान साहब के जब महजबी से आँख मिलाता है आईना, जलवों की चांदनी में नहाता है आईना।
क्या कहने हैं, मिला था, वाह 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 वाह, क्या कहना है,
जब महजबी से आँख मिलाता है आईना, जलवों की चांदनी में नहाता है आईना।
क्या कहना है,
जिसको कदम कदम पे जरूरत थी कल मेरी, वो शख्स आज मुझको दिखाता है आईना।
वाह क्या कहने, वाह वाह,
जिसको कदम कदम पे जरूरत थी कल मेरी, वो शख्स आज मुझको दिखाता है आईना।
दिखाता है आईना, वाह।
और नाजिम बिल्डर साहब एक मतलब एक शेर यूं सुने कि रिश्तों की आजकल कोई कीमत नहीं रही,
रिश्तों की आजकल कोई कीमत नहीं रही,
पहली सी भाइयों में मोहब्बत नहीं रही।
वाह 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 वाह,
रिश्तों की आजकल कोई कीमत नहीं रही, पहली सी भाइयों में मोहब्बत नहीं रही।
पहले इस भाइयों में मोहब्बत नहीं रही,
और इंसाफ तिल मिला के ये कहने लगा जिया, हजरत उमर के जैसी अदालत नहीं रही।
आहा, वाह क्या कहने, वाह वाह,
इंसाफ तिल मिला के ये कहने लगा जिया, हजरत उमर के जैसी अदालत नहीं रही।
क्या कहने, क्या अदालत,
डॉक्टर साबिर कमाल साहब की ये फरमाइश, परिंदो ऐसी उड़ान भरना।
वाह
सुने आरिफ तबरेज़ साहब, परिंदो ऐसी उड़ान भरना, परों में तुम आसमान भरना।
क्या कहने, वाह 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 वाह
परिंदो ऐसी उड़ान भरना, परों में तुम आसमान भरना। ये सोच अच्छी नहीं है तेरी, किसी के बारे में कान भरना।
वाह
ये सोच अच्छी नहीं है तेरी, किसी के बारे में कान भरना। एक मतलब एक मतलब चंद अशार और फिर आपकी ज़हमत तमाम। अब दिले बेचैन को आराम आना चाहिए।
वाह।
आरिफ तबरेज़ साहब, आपने पहली बार, मैं पहली मर्तबा ही पढ़ रहा हूँ, अंजन गांव में पढ़ा, ये दूसरी मर्तबा। अब दिले बेचैन को आराम आना चाहिए, अब दिले बेचैन को आराम आना चाहिए, तेरे होठों पर मेरा भी नाम आना चाहिए, तेरे होठों पर मेरा भी नाम आना चाहिए।
वाह।
रूबरू अपनी ज़ुबान से आप जब कहते नहीं, रूबरू अपनी ज़ुबान से आप जब कहते नहीं, फोन पर ही प्यार का पैगाम आना चाहिए, फोन पर ही प्यार का पैगाम आना चाहिए।
क्या कहने, क्या कहने, वाह वाह वाह, क्या कहने, वाह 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 वाह।
और ये मक्ते का शेर शेख नौशाद साहब बतौर ख़ास सुने
जी अता कीजिए, क्या जी अता कीजिए भाई।
कि अब दिले बेचैन को आराम आना चाहिए, मशवरा ये नेक तुमको दे रहा है अब ज़िया, मशवरा ये नेक तुमको दे रहा है अब ज़िया, दोस्तों को दोस्तों के काम आना चाहिए।
वाह वाह वाह, क्या कहने, वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद Farooq Ziya साहब।